आधुनिक विश्व के इतिहास में आपका पुनः स्वागत है। आज हम फ्रांस की क्रांति के कारणों में वित्तीय संकट किस प्रकार फ्रांस की क्रांति का कारण बना, उसका अध्ययन करेंगे। क्योंकि इस वित्तीय संकट को समाप्त करने के लिए फ्रांस की सरकार के द्वारा उठाए गए कदमों ने आकर ऐसा माहौल और ऐसी परिस्थितियाँ पैदा कर दी जिसके वजह से फ्रांस क्रांति के पथ पर चल पड़ा। और इसलिए वित्तीय संकट को फ्रांस की क्रांति का तात्कालिक कारण भी कहा जाता है। तो आइए समझते हैं ये वित्तीय संकट क्या था और इस और इसने किस प्रकार से फ्रांस को एक क्रांति के मुहाने पर लाकर खड़ा कर दिया। एक्चुअल में ये वित्तीय संकट ही था जिसके समाधान के लिए लुई सिक्सटीन्थ को, लुई सिक्सटीन्थ उस समय फ्रांस का राजा था क्रांति के समय, वुब्रो वंश का शासक था ये, और सत्रह सौ नवासी में उसने इस वित्तीय संकट के समाधान के लिए एस्टेट्स जनरल नामक एक सभा थी, उस सभा का अधिवेशन बुलाया और उस अधिवेशन के बाद में जो परिस्थितियाँ बनी उन परिस्थितियों ने फ्रांस को क्रांति की ओर धकेल दिया। तो इस वित्तीय संकट का कारण क्या था, क्या था ये वित्तीय संकट, समझते हैं। देखिए, जैसा कि हमने असमानताओं के बारे में अध्ययन किया था तो ये हमने जाना था कि फ्रांस में कुल भूमि के 40 प्रतिशत हिस्से पर कुलीन और पादरी वर्ग का अधिकार था, परंतु यह वर्ग कर मुक्त था, अर्थात इसे किसी भी प्रकार का कर देना नहीं होता था, इस पे कर की कोई देयता या लायबिलिटी नहीं बनती थी। और इसका मतलब ये हुआ कि फ्रांस की कुल जो ज़मीन थी कृषि योग्य भूमि, उसका केवल 60 परसेंट हिस्सा ही वैसा था जिससे कर की उगाही की जा सकती थी, क्योंकि 40 परसेंट हिस्सा तो जो कुलीनों और पादरियों के पास था उसके ऊपर तो टैक्स लगता ही नहीं था। और जो 60 परसेंट भूमि थी उसके ऊपर भी 100 परसेंट कर की उगाही, यानी समस्त भूमि के ऊपर कर की उगाही नहीं होती थी, नब्बे प्रतिशत उसके हिस्से पर ही कर की उगाही होती थी, दस परसेंट हिस्सा उसका फिर भी बच जाता था। और ये जो नब्बे परसेंट हिस्से के ऊपर कर की उगाही होती थी उसका बहुत कम भाग राजकोष में जमा हो पाता था, क्योंकि रास्ते में ही उस पैसे को भ्रष्ट अधिकारी खुर्द-बुर्द कर देते थे।
और यही कारण था कि फ्रांस की जो राजकोष में आय थी, वो आय बहुत कम होती थी। दूसरी तरफ़ व्यय की क्या स्थिति थी? क्योंकि किसी भी देश हो या घर हो, उसकी आर्थिक स्थिति आय और व्यय के संतुलन पर ही निर्भर करती है। हम सब लोग जानते हैं कि अगर आय कम है तो हम व्यय कम करके हम घर की परिस्थितियों को सुधार सकते हैं या फिर आय के स्रोत बढ़ाकर हम घर की स्थितियों को सुधार सकते हैं। फ्रांस में उस समय जो व्यय की स्थिति थी वो बहुत ही ख़राब थी। लुई चौदहवें और लुई पंद्रहवें के शासनकाल में फ्रांस ने अनेक युद्धों में भाग लिया था और उसके परिणाम स्वरूप उसकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर हो गई थी। युद्धों के अलावा हम जानते हैं कि युद्धों में बहुत पैसा खर्च होता है, परंतु युद्धों के अलावा भी जो राष्ट्र की आय होती थी उसका एक बड़ा हिस्सा वर्साय के महल की विलासिता में खर्च हो जाता था। पीछे हमने इसके सिलसिले में जो अध्ययन किया था उससे हम इस बात को समझ गए हैं कि किस प्रकार कितनी बड़ी मात्रा में नौकर चाकर वहाँ पर रखे जाते थे और कितना पैसा उस महल के ऊपर खर्च होता था। और ऐसे ही कसर लुई सिक्सटीन के समय में हुई अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम की घटना ने पूरी कर दी। इस स्वतंत्रता संग्राम में फ्रांस ने भी अमेरिका के सहयोगी के रूप में भाग लिया था और उससे जो उसकी कमज़ोर आर्थिक स्थिति थी वो और ज़्यादा बिगड़ गई। अर्थात आय की स्थिति कमज़ोर थी ही, साथ ही व्यय की स्थिति भी लगातार बढ़ती जा रही थी। व्यय में वृद्धि होती जा रही थी, कम नहीं हो पा रहा था खर्चा। अब सरकार के सामने समस्या थी कि स्थिति को सुलझाया कैसे जाए। तो सरकार ने क्या किया कि आर्थिक स्थिति को ठीक करने के लिए उसे अनेक ऋण लेने पड़े और कई बार स्थितियाँ ऐसी बन गई धीरे धीरे जाकर कि जो ऋण लिया जा रहा था उसकी किस्तें चुकाने के लिए भी फिर से ऋण लेना पड़ रहा था। और ये एक ऐसी स्थिति थी जो किसी भी देश के लिए बहुत ही खतरनाक थी, वो आर्थिक रूप से दिवालियापन की स्थिति थी। आप ऋण की स्थिति का अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि लुई सिक्सटीन के समय जो राष्ट्रीय आय थी टोटल, उसका लगभग आधा हिस्सा तो केवल ऋण के ब्याज चुकाने में चला जाता था।
और इससे आप समझ सकते हैं कि उसकी स्थिति क्या थी। राष्ट्रीय जो खर्चा था, राष्ट्र का खर्चा होता था, वो राष्ट्रीय आमदनी से अधिक होता था और इस अंतर को पाटने के लिए फिर से ऋण लिया जाता था। परंतु धीरे धीरे स्थिति ऐसी क्रिएट हो गई कि फ्रांस को कहीं से भी ऋण मिलना मुश्किल हो गया और जब आदमी या किसी देश को कहीं से भी आर्थिक सहायता मिलनी बंद हो जाती है, चाहे वो उसके लिए कितना भी ज़्यादा ब्याज देने के लिए तैयार हो, तब भी उसको जब पैसा नहीं मिलता है, इसका मतलब है कि उस देश की या उस व्यक्ति की वापस पैसा लौटाने की स्थिति है वो न के बराबर है और इसे ही हम आर्थिक आर्थिक दिवालियापन कहते हैं। इस आर्थिक दिवालियापन को या बिगड़ी हुई अर्थव्यवस्था को सुधारने का जो तरीका था उसके दो ही रास्ते हो सकते थे, या तो करों में वृद्धि वृद्धि करके आय बढ़ाई जाए या खर्चों में कटौती करके जो आय है उसी आय में व्यवस्था की जाए। परंतु करों में वृद्धि कैसे की जाए, क्योंकि जो सामान्य वर्ग था जिसे हम थर्ड स्टेट कहते हैं, उसके ऊपर तो पहले से ही करों का इतना ज़्यादा बोझ था कि वो उसके पास कर चुकाने के बाद केवल अपना जीवन यापन का ही उसके पास शेष बचता था, तो इससे उससे अधिक पैसा और कर के रूप में लेना संभव नहीं था। दूसरी ओर जो विशेषाधिकार युक्त वर्ग था, जिसे हम सामान्य तौर कुलीन वर्ग कहते हैं, जिसे पादरी भी शामिल थे, वो एक पैसा भी कर का बोझ उठाने के लिए तैयार नहीं थे। इसका मतलब ये हुआ कि आय बढ़ाना तो लगभग असंभव है। तो दूसरा रास्ता क्या हो सकता है अर्थव्यवस्था को कंट्रोल में करने के लिए कि व्यय कम किया जाए। अब व्यय करने के जो आ, किस मद के ऊपर व्यय कम किया जाए, फ्रांस में उस समय बड़ा जो खर्चा होता था वो एक तो लिए गए ऋण के ऊपर ब्याज चुकाना और दूसरा राज दरबार और जो महल में उसके अनाप शनाप खर्चे होते थे उनमें कटौती करना। दो ही मद थी जिनमें कर सकते थे, परंतु ऋण चुकाना मजबूरी थी क्योंकि जिन देशों ने ऋण दिया है वो वापस चाहते थे। और दूसरी ओर राज दरबार में खर्चों में कटौती करना रानी अंतैनेत और उनके अन्य जो चापलूस लोग थे उनको मंजूर नहीं था। तो इसलिए स्थितियाँ बड़ी विकट और गंभीर हो गई। लुई सिक्सटीन के सामने बड़ी समस्या आ गई। फिर भी लुई सिक्सटीन ने इस समस्या के समाधान के लिए कुछ प्रयास किए।
उसने तुर्गो, नेकर, कैलोन, ब्रिया नामक बहुत ही योग्य व्यक्तियों को अर्थव्यवस्था को सुलझाने के लिए ज़िम्मेदारी दी, परंतु दुर्भाग्य से उनके सुझाए हुए मार्ग पर लुइस सिक्सटीन्थ मजबूती के साथ आगे नहीं बढ़ सका और इस कारण सारे के सारे वो असफल हो गए। सत्रह सौ तिरासी में लुइस सिक्सटीन्थ ने फ्रांस की इस वित्तीय व्यवस्था को सुधारने के लिए तुर्गो को फ्रांस का वित्तीय प्रबंधक बनाया और तुर्गो ने जो अपना एक सुधार का कार्यक्रम जारी किया, उसका मकसद था ना दिवालियापन, ना करों में वृद्धि और ना अधिक ऋण। No bankruptcy, no increase of taxation, no more borrowing, यानी कि ना तो ज़्यादा उधार लिया जाए, ना करों में वृद्धि की जाए और दिवालियापन की स्थिति भी नहीं आनी चाहिए। और इसके लिए तुर्कों ने अनेक आर्थिक सुधार कार्यक्रम जारी जारी किए। कृषि, उद्योग और वाणिज्य में उदार नीतियाँ लागू की गई, जिससे कि राष्ट्र की जो आय है वो बढ़ सके। और दूसरी तरफ़ उसने राजा, राज्य के अनावश्यक खर्चों को भी कम करने का प्रयास किया। तो तुर्क के ये दो, दो प्रकार के रास्ते थे, यानी आय बढ़ाने के लिए उदार नीतियाँ लागू करना और खर्चों में कटौती करना। उसके ऊपर वो पहले वाले मुद्दे के ऊपर तो वो सफलतापूर्वक आगे बढ़ रहा था, परंतु जो उसका दूसरा विषय था, अर्थात दरबार के खर्चों में कटौती किया जाना, ये लोगों को ठीक नहीं लगा और इसके परिणाम स्वरूप बहुत सारे लोग, उन्होंने मैरी अंताइनेत जो राजा लुई सिक्सटीन की रानी थी उसको भड़काया। उनसे कहा कि अब आपके पैसों में खर्च कटौती की जाएगी, अब आपको जो भी व्यय करना होगा वो तुर्गो से पूछ कर करना होगा। उससे मैरी अंताइनेत तुर्गो से नाराज़ हो गई और उसने राजा लुई सिक्सटीन पर दबाव डाला और दो वर्ष के अंदर ही सत्रह सौ ईस्वी में लुई सिक्सटीन को उसके पद से हटा दिया गया और सारे के सारे उसके सुधार कार्यक्रम थे वो वापस ले भी लिए गए। तो तुर्गो जो था वो बहुत ही समझदारी से आगे बढ़ रहा था और यदि लुई सिक्सटीन्थ उसके आर्थिक सुधार कार्यक्रम पर मजबूती से टिका रहता तो बहुत संभव था कि तुर्गो फ्रांस को आर्थिक दिवालेपन की स्थिति से बाहर निकाल लाता, परंतु ऐसा नहीं हो पाया। इतिहासकार हेजन ने बहुत ही सही लिखा है कि उसने स्वयं ही अपने विनाश को सुनिश्चित कर लिया।
हेजन के अनुसार शासक ने बहुत बड़ी गलती की, उसमें इच्छा शक्ति की कमी थी और मैरी अंतोनेत अपनी हठधर्मिता के कारण तुर्गो को हटाने में सफल हुई, ये बहुत बड़ी गलती थी। सिंडर ने बहुत ही सही उन शब्दों में कहा है कि लुई सिक्सटीन ने स्वयं अपने विनाश को सुनिश्चित कर लिया। निश्चित ही तुर्गो को हटाना लुई सिक्सटीन की बहुत बड़ी गलती थी। तुर्गो के स्थान पर नेकर को ज़िम्मेदारी दी गई। नेकर ने खर्चों में कटौती और नए ऋण लेकर फ्रांस की वित्तीय स्थिति को सुधारने का प्रयास किया, क्योंकि ज़्यादा टैक्स लगाना तो पॉसिबल नहीं था। और इसी बीच सत्रह सौ अठहत्तर में फ्रांस द्वारा अमेरिका के उपनिवेश वासियों की सहायता करनी पड़ी फ्रांस को। इसे हम अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम भी कहते हैं। इससे उसकी स्थिति और ज़्यादा ख़राब हो गई। सत्रह सौ इक्यासी में नेकर ने फ्रांस की जनता से अपील की कि भाई वार्षिक आय और ये जो खर्चे हैं बहुत ज़्यादा गड़बड़ा गए हैं, और उसने इन खर्चों को प्रकाशित भी कर दिया। इससे पहले वार्षिक आय और वार्षिक खर्चे के विवरण को प्रकाशित नहीं किया जाता था, और इनको प्रकाशन से लोगों को पता चला कि सुविधा भोगी वर्गों को कितनी बड़ी विशाल मात्रा में राशि पेंशन के रूप में दी जाती है। तो जब उनको लगा कि ये पोल उनकी खुलने वाले, तो वो भी जो कुलीन तंत्र था वो तुर्गो इस नेकर से नाराज़ हो गया और उन्होंने दबाव बनाकर सत्रह सौ इक्यासी में नेकर को भी पद से बर्खास्त करवा दिया। नेकर के बाद सत्रह सौ इक्यासी में, माफ़ कीजिएगा ये गलती से उन्नीस सौ इक्यासी लिखा गया, सत्रह सौ इक्यासी में चार्ल्स कैलोन को फ्रांस का वित्तीय प्रबंधक बनाया गया। इसके समक्ष पीछे के दो वित्तीय प्रबंधकों नेकर और तुर्गो का एग्जाम्पल था कि उन्होंने खर्चों में कटौती करने का प्रयास किया और उसके परिणाम स्वरूप उन्हें अपने पद से हाथ धोना पड़ा। इसलिए वह पीछे से सबक लेते हुए उसने खर्चों में कटौती करना वो उसने पसंद नहीं किया और वो चाहता था कि सभी खुश रहें, इस प्रकार से अधिक से अधिक खुशी लोगों को इस प्रकार से मिले। इसके लिए उसने अधिक से अधिक ऋण लेने की नीति के ऊपर विश्वास किया और उसने ये मानना था उसका कि उस व्यक्ति को ऋण या उधार बहुत आसानी से मिल जाती है जो बहुत ही अमीर होने का दिखावा करता है या दुनिया को लगता है कि बहुत अमीर है और आराम से पैसे वापस लौटा देगा। इसलिए अमीर दिखने के लिए उसने खुले हाथ से खर्च करना प्रारंभ किया और खुले हाथ से खर्च करने के लिए पैसे की ज़रूरत थी, जो थोड़ा बहुत पैसा था वो भी उस फ्रांस का खर्च होने लगा। और कैलोन की इस मूर्खतापूर्ण नीति के कारण सत्रह सौ छियासी में फ्रांस का खजाना लगभग खाली हो गया। यहाँ पर एक छोटा सा करेक्शन है। जो नेकर के बाद चार्ल्स कैलोन बना था वो सत्रह सौ इक्यासी में बना था, माफ़ कीजिएगा। और यहाँ पर जो बारह सौ छियासी लिखा है, ये टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पर भी सत्रह सौ छियासी कीजिए इसको। तो सत्रह सौ छियासी में फ्रांस का खजाना लगभग खाली हो गया। अब फ्रांस की सरकार को ऋण देने के लिए कोई भी तैयार नहीं था, इसलिए फिर से कैलोन ने फ्रांस को इस संकट से उबारने के लिए वही एक मात्र जो शेष रास्ता था, क्या कि सामान्य कर लगाने का प्रस्ताव उसने दिया, और यह कर सभी विशेषाधिकार युक्त वर्ग पर और सामान्य जन सभी पर समान रूप से लागू किया जाए, ये उसका सुझाव था। परंतु इस सुझाव से सुविधाभोगी वर्ग जो एक पैसा कर का नहीं देता था वो उससे नाराज़ हो गया और परिणाम स्वरूप कैलोन को भी उसके पद से हटना पड़ा। ये तीनों वित्तीय प्रबंधक अपने मार्ग में असफल सिद्ध हुए, परंतु वित्तीय संकट लगातार गहराता जा रहा था। इस वित्तीय संकट के समाधान के लिए लुई सिक्सटीन्थ ने सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में असेंबली ऑफ नोटेबल्स की एक सभा बुलाई। असेंबली ऑफ नोटेबल्स फ्रांस के प्रतिष्ठित व्यक्तियों की एक सभा थी जिसमें लगभग एक सौ चौवालीस सदस्य थे और इन लोगों ने लुई सिक्सटीन्थ की उस प्रस्ताव को ठुकरा दिया कि वही कर लगाया जाए। परिणाम स्वरूप राजा ने असेंबली ऑफ नोटेबल्स को भंग कर दिया और ये जो प्रस्ताव था, ये प्रस्ताव पेरिस की पार्लियामेंट के पास भेजा गया और पेरिस की पार्लियामेंट ने भी ये कहते हुए इस प्रस्ताव को नामंजूर कर दिया कि नए कर लगाने का अधिकार केवल और केवल एस्टेट्स जनरल को ही है, इसलिए राजा अगर नया कर लगाना चाहता है तो एस्टेट्स जनरल का अधिवेशन बुलाना चाहिए और वो अगर इसे स्वीकृति प्रदान करती है तो राजा कर नया लगा सकता है। लुई सिक्सटीन से बहुत ज़्यादा परेशान हो गया। वित्तीय संकट लगातार बढ़ता जा रहा था, परंतु उसके निदान का कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था। इसलिए विवश होकर लुई सिक्सटीन्थ ने एस्टेट्स जनरल के चुनाव कराकर उसका अधिवेशन बुलाने का निर्णय लिया और ये एस्टेट जनरल के जो चुनाव और उसका अधिवेशन ही आगे जाकर बहुत महत्वपूर्ण सिद्ध हुआ फ्रांस की क्रांति के होने में।
एस्टेट जनरल फ्रांस की एक पुरानी संस्था थी, जो सरकार का वैधानिक भाग थी। इसकी शुरुआत 1302 ईस्वी में फिलिप द फेयर, फिलिप्स द्वितीय जिसे हम कहते हैं, ने की थी। और यह संस्था फ्रांस की जनता के तीनों अंगों, अर्थात तीनों एस्टेट जिन्हें हम कहते हैं, first first estate, second estate और थर्ड एस्टेट, यानी पादरी, कुलीन और जनसामान्य के प्रतिनिधियों की सभा थी। इस सभा का कार्य राजा को परामर्श देना था और उसके कार्यों को अनुमोदन करना था। सत्रह सौ नवासी से पूर्व इसकी जो लास्ट सभा बुलाई गई थी वो 1614 ईस्वी में बुलाई गई थी, यानी लगभग 175 वर्ष हो गए थे सत्रह सौ नवासी में कि उस दरमियान कोई भी सभा इसकी नहीं बुलाई गई थी। लुई ग्यारहवें के समय फ्रांस की निरंकुश शासक ने एस्टेट जनरल को इसलिए अपने रास्ते से हटा दिया कि वो उसे एक प्रकार से अपने ऊपर नियंत्रण का एक कांटा मानता था और इसलिए उस सभा के प्रस्तावों को आगे जाकर शासकों ने बुलाना बंद कर दिया। एस्टेट जनरल एक प्रकार से सामंती व्यवस्था थी और सामंती संस्था थी। इसके तीन सदन थे, जिसमें से तीनों सदन फ्रांस के समाज के तीनों अंगों को रिप्रेजेंट करते थे, प्रतिनिधित्व करते थे, यानी पादरी वर्ग, कुलीन वर्ग और सामान्य वर्ग। और इनमें से दो सदन विशेषाधिकार युक्त वर्ग से संबंधित थे, जो बहुमत और वीटो के अधिकार द्वारा तृतीय स्टेट की किसी भी मांग को स्वीकार नहीं करते थे तथा अपने विशेषाधिकारों को सुरक्षित बनाए रखते थे। एस्टेट जनरल की मीटिंग में तीनों एस्टेट से संबंधित सदन तीन इकाइयों के रूप में वोट देते थे, अर्थात प्रथम स्टेट का एक वोट, द्वितीय स्टेट का भी एक वोट और तृतीय स्टेट का भी एक वोट, अर्थात टोटल तीन वोट होते थे। और इन तीनों वोटों में चूँकि दो वोट विशेष विशेषाधिकार वर्ग के थे, इसलिए वो दोनों मिल जाते थे और वो एक होकर किसी भी मत के जो उनके विशेषाधिकार से संबंध में था उसके पक्ष में या विपक्ष में मत देते थे। और थर्ड स्टेट एक वोट होने के कारण कुछ भी करने की स्थिति में नहीं था। यहाँ बहुत ध्यान देने वाली बात यह है कि चाहे इन एस्टेट्स में सदस्यों की संख्या कितनी भी हो, परंतु उन सदस्यों का एक वोट नहीं माना जाता था, बल्कि एक एस्टेट यानी एक सदन का एक वोट माना जाता था। और इसलिए थर्ड स्टेट को लगता था कि उनका कोई उपयोगिता नहीं है।
लुइस सिक्सटीन के पास के का भी एक यही विचार था। उसको उम्मीद थी कि जो थर्ड स्टेट चाहे कुछ भी कर ले, परंतु दोनों को बाकी दो दो स्टेट्स हैं, वो मिलकर उसके समाधान के लिए कुछ न कुछ रास्ता निकालेंगे और नया टैक्स लगाने का उसके प्रस्ताव को मंजूर करेंगे। फ्रांस के प्रथम दोनों स्टेट्स को यह विश्वास था कि स्टेट जनरल के अधिवेशन में पारंपरिक वोटिंग पद्धति में उन्हीं की जीत होगी और उनकी सुविधाओं में किसी प्रकार का अंतर नहीं पड़ेगा और उन पर किसी प्रकार का कर लगाना संभव नहीं होगा। इसलिए वो भी एस्टेट जनरल के अधिवेशन के पक्ष में थे। प्रसिद्ध विद्वान गुडविन ने the French revolution में लिखा है कि सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति के तत्कालिक कारण कृषकों की आर्थिक वेदनाओं या मध्यम वर्ग के राजनीतिक असंतोष में निहित नहीं थे। वे निहित थे फ्रांस के कुलीन तंत्र की प्रतिक्रियावादी अपेक्षाओं में। क्रांति टाली जा सकती थी यदि कुलीन तंत्र राजनीतिक एवं वित्तीय समानता के परिणामों को पहले ही स्वीकार कर लेता। परंतु इस कुलीन तंत्र ने कभी भी इस बात को स्वीकार नहीं किया कि उसे भी राष्ट्र के लाभ के लिए अपनी आय में से कुछ हिस्सा टैक्स के रूप में देना चाहिए। वो अपने इस विशेष अधिकार को बिल्कुल भी छोड़ना नहीं चाहता था और उसने इस चीज़ को समझने में बड़ी गलती की कि फ्रांस किस प्रकार की आर्थिक बदहाली की ज़ोर से गुजर रहा है। सत्रह सौ नवासी में एस्टेट जनरल के अधिवेशन में फ्रांस के सुविधा भोगी वर्गों द्वारा अपने विशेष अधिकारों को राष्ट्रीय हित के पक्ष में रंचमत भी न त्यागने की हरदमिता के कारण ही तृतीय स्टेट के लोगों को अपना रास्ता बनाना पड़ा और उन्हें नया विचार करना पड़ा और इसी से क्रांति की शुरुआत हुई, जिसका हम अध्ययन नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे। धन्यवाद।